Hello guys, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके कंफर्म करेंगे बच्चा कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। एक बार कंफर्म कर दीजिए बच्चा, ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। आपको पता है बच्चा कि आज आपकी ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन क्लास हमने लगाई है, यानी बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनको सिलेबस में कंफ्यूजन था आपका, मैम क्या पढ़े क्या ना पढ़े। देखो क्लास तो आपकी डेली होती ही है, है ना, मैं आपको क्वेश्चन भी कराऊंगी, लेकिन इंट्रोडक्शन का मतलब है कि एक बार मैं आपको एक बेसिक ओवरव्यू दे देती हूँ एएलपी का, जो हमारे डेली रेगुलर बच्चे हैं कि आपको क्या पढ़ना है, कौन बच्चे फॉर्म भर सकते हैं, इन सब चीज़ों पर थोड़ा सा सिलेबस डिस्कस कर लेते हैं। देखो बच्चा, सबसे पहले तो मैं आपकी उम्र पर बात करती हूँ। यदि आपकी उम्र 18 से 30 साल है, अब यहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट है बच्चा जो आपको बोलेंगी 33 साल भी यदि आपकी उम्र है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। वो एग्जैक्ट क्लैरिफिकेशन आपको जब आपकी नोटिफिकेशन आ जाएगी उसके बाद ही पता लगेगा। Then उसके बाद में हम लोग बात करते हैं क्वालिफिकेशन पर। तो देखो यदि आप 10वीं पास हैं, अब बच्चे बोल रहे हैं मैम सिर्फ 10वीं पास फॉर्म भर सकते हैं, तो नहीं, ये आपकी एक टेक्निकल पोस्ट है, यहाँ पर आप ऐसे 10वीं पास फॉर्म नहीं भर सकते। यदि आप 10वीं पास हैं और आपने आईटीआई किया है और आपने आईटीआई किया है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। आईटीआई में सिर्फ कुछ ही आपके ट्रेड ऐसे हैं जो बच्चे फॉर्म नहीं भर सकते, जैसे फिटर्स वाले भी भर सकते हैं, टूल्स वाले भी भर सकते हैं, है ना, ये सारे इलेक्ट्रीशियन वाले, आपके इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, इलेक्ट्रिकल वाले, ये सब बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। Then उसके बाद में यदि बच्चा आपने बीटेक किया हुआ है और आपने कोई भी इंजीनियरिंग डिग्री आपके पास में है तो भी बच्चा आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, है ना, तो भी आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। छोटा सा ओवरव्यू मैं आपके साथ में शेयर करना चाहूंगी, किसका बच्चा, आपका सिलेबस का, ठीक है, किसका सिलेबस का। अब देखो बच्चा, आपका जो एग्जाम होगा ना वो दो पार्ट में होगा, एक होगा आपका क्या सीबीटी वन और एक होगा क्या बच्चा आपका सीबीटी टू, एक होगा क्या बच्चा आपका सीबीटी टू। तो यहाँ पर ये जो बच्चा आपका सीबीटी वन है, क्या है बच्चा आपका जो सीबीटी वन का एग्जाम है, सीबीटी वन में आपका क्या क्या आएगा, आपका मैथ्स आएगा, रीजनिंग आएगा, science आएगा, करंट अफेयर्स आएंगे और थोड़ा सा आपका जीके आएगा। मतलब सबसे कम वेटेज जो है वो करंट अफेयर्स और जीके की ही है, है ना। हो सकता है कि दोनों मिलाकर ही आपका मात्र दस नंबर का आए। तो मेजर, मेज, जो आपका मेजोरिटी में सब्जेक्ट है वो रहेगा बच्चा क्या आपका science, सबसे ज्यादा मेजोरिटी का सब्जेक्ट आपका science है। रेलवे का कोई भी एग्जाम हो बच्चा, science आपकी कंपलसरी है, सारे एग्जाम्स में ही बच्चा आपको science पढ़नी होती है। ओके जी, सीबीटी टू की यदि मैं आपसे बात करूं तो सीबीटी टू में बच्चा आपका दो पार्ट में एग्जाम होता है, एक part A part B. Part A तो लगभग आपका ऐसा ही रहता है, सिर्फ आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग और कुछ आपके बेसिक science के क्वेश्चन ऐड हो जाते हैं एक्स्ट्रा। लेकिन सीबीटी टू का जो पार्ट बी रहेगा वो टोटल आपके ट्रेड पर होंगे, मतलब जिस भी ब्रांच में आपने आईटीआई किया है या जिस भी ब्रांच में बच्चा आपने इंजीनियरिंग की है, वहां से आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन मिलते हैं पार्ट बी में। एएलपी की यदि मैं आपसे बात करूं तो एएलपी में आपकी फाइनल कट ऑफ लगती है। एक और आपका फेज होता है जिसको आप लोग साइको टेस्ट बोलते हैं। साइको टेस्ट के आपके 30% मार्क्स ऐड होते हैं और सीबीटी टू में आपके 70% मार्क्स ऐड होते हैं। इस तरह से आपकी फाइनल मेरिट तैयार होती है। समझ आई बात? ठीक है, ओके। चलिए जी, अब अच्छा थोड़ा सा हम लोग आपके क्वेश्चंस पर फोकस करते हैं जरा एक बार कि किस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। तो एक सेकंड का आप लोग बस मुझे समय देंगे। आज हमारा बोर्ड थोड़ा ज़्यादा हैंग हो रहा है, होपफुली कि अभी सब कुछ ठीक हो गया होगा। Let me check. ठीक है, अब देखो बच्चा किस तरह के आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये एक बार हम लोग ज़रा थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। और आपको पता है बेटा डेली आपकी इसी समय क्लास होती है, सो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड शेयर आप लोग ज़रूर करेंगे वीडियो को और सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे चैनल को, और अड्डा 247 की एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से जाकर आप लोग डाउनलोड ज़रूर करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्या रहेगा? नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर शुरू हुई थी, जिन्होंने इनमें से किस चीज़ की खोज की थी? बताइए। जो आपका बच्चा नोबेल प्राइज जो आपका डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है वो बेसिकली अल्फ्रेड नोबेल के नाम से इसकी शुरुआत हुई थी और इन्होंने इनमें से किस चीज़ की खोज की थी? नोबेल प्राइज बहुत बड़ा प्राइज है ना। इन्होंने बेसिकली किस चीज़ की खोज की थी? हवाई जहाज की, टेलीफोन की, सेफ्टी लैंप की, या फिर बच्चा आपका डायनामाइट की? चलिए, एमटीएस क्लास बेटा मेरी रात को 9 बजे, नहीं ऐसा नहीं है भाई, एमटीएस की क्लास मेरी बंद नहीं हुई है, एमटीएस की क्लास डेली होगी यार रात को 9 बजे, वो आप टेंशन ना लो। कल के लिए बंद हुई थी, बाकी रेगुलर आपकी क्लास होगी। ठीक है, तो नोबेल पुरस्कार की शुरुआत इनमें से किसने की थी बच्चा? आपका डायनामाइट ने। किस सॉरी, नोबेल पुरस्कार जिनके नाम पर अल्फ्रेड नोबेल ने किस चीज की खोज की थी? आपकी डायनामाइट की। भाई थोड़ा सा बोर्ड में टेक्निकल ग्लिच है आज, तो थोड़ा सा आप लोग बस एडजस्ट कर लेंगे। मैं कोशिश तो कर रही हूँ कि ये आपका टेक्निकल ग्लिच ठीक हो जाए, बट मे बी शायद भाई अब देखो टेक्नोलॉजी है, कई बार गड़बड़ आ जाती है। तड़ित चालक के आविष्कारक इनमें से कौन है? बताइए, तड़ित चालक के आविष्कारक इनमें से कौन है? तड़ित चालक के आविष्कारक इनमें से कौन है? यानी कि तड़ित चालक की खोज इनमें से किस किसने की थी? तड़ित चालक की खोज इनमें से किस किसने की थी बच्चा? आपके बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। किसने की थी बच्चा? आपके बेंजामिन फ्रैंकलिन ने आपके तड़ित चालक की खोज की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा टेलीविजन, टीवी का आविष्कार किसने किया? टेलीविजन यानी कि टीवी का आविष्कार किसने किया, बताइए।
टेलीविजन यानी टीवी का आविष्कार किसने किया बताइए? तो टीवी का आविष्कार किसने किया आपका? जे एल बेयर्ड ने। किसने किया बच्चा आपका? जे एल बेयर्ड ने किया। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? एक्सरे का प्रीवियस ईयर करा रहे हैं मैम आप। यस बेटा, प्रीवियस ईयर ही क्वेश्चन मैं आपको अभी करा रही हूँ। जिस दिन नोटिफिकेशन आ जाएगी फिर कुछ नए क्वेश्चन भी आपके साथ में शेयर करेंगे, ओके, कि किस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। हालांकि इन क्लासेस में भी हैं आपके ऐसे कुछ क्वेश्चन, बट फिर भी मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी रहती है कि मैं आपको अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही कराऊं कि आपका पेपर कैसा आने वाला है, आपको एक आइडिया लग जाए। एक्सरे की खोज इनमें से किसने की थी बताइए? तो एक्सरे की खोज की थी डब्ल्यू रॉन्टजन ने। किसने की थी बच्चा आपकी? डब्ल्यू रॉन्टजन ने आपकी एक्सरे की खोज की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी बताइए? टेलीस्कोप की खोज इनमें से किस वैज्ञानिक ने की थी बताइए? तो टेलीस्कोप की खोज इनमें से किस वैज्ञानिक ने की थी आपकी? गैलीलियो ने। किसने की थी बच्चा? गैलीलियो ने की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हवाई जहाज का आविष्कारक इनमें से कौन है या हवाई जहाज का आविष्कार इनमें से किसने किया था? देखो बहुत ही जल्द अब मैं आपको थोड़ा ज़्यादा शेयर नहीं कर सकती हूँ, लेकिन हाँ भाई जितने हमारे लोग हैं जो रेलवे में काम करते हैं या मिनिस्ट्री में काम करते हैं, आप सबके लिए ये गुड न्यूज़ है कि बहुत ही जल्द आपको रेलवे की वैकेंसी देखने को मिलेंगी। मतलब बहुत ज़्यादा डिले नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपको इस ईयर के एंड में देखने को मिलेंगी या अगले साल देखने को मिलेंगी, बहुत जल्द देखने को मिलेंगी। हम अभी डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं आपके साथ में, लेकिन हाँ वैकेंसी बहुत जल्द आएंगी। तो आप लोग अब जितना हो सकता है बच्चा एक्टिव रहिए, क्लासेस को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, जितना अब, अब आप हो सकते हैं ना एक्टिव उतने आप हो जाइए, ठीक है। चलिए टेलीस्कोप की खोज इनमें से सॉरी हवाई जहाज की खोज इनमें से किसने की थी बच्चा? राइट ब्रदर्स ने। किसने की थी आपके? राइट ब्रदर्स ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। गैस इंजन की खोज किसने की थी बताइए? गैस इंजन की खोज इनमें से किसने की थी? गैस के इंजन की खोज इनमें से किसने की थी? तो गैस के इंजन की खोज इनमें से किसने की थी बच्चा? आपके डैमलर ने। किसने की थी बच्चा? डैमलर ने की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा नेक्स्ट क्वेश्चन। परमाणु बम का विकास किसने किया था? परमाणु बम का विकास इनमें से किसने किया था बताइए जी। परमाणु बम का आविष्कार इनमें से किसने किया था? मैम आईटीआई का सर्टिफिकेट मेरा नहीं आया है, आ, तो एएलपी का फॉर्म भर सकते हैं क्या? अगर बेटा आपके पास में ई सर्टिफिकेट भी है, मतलब आप क्लियर कर चुके हैं बट आपके पास में भी वैसी प्रिंटेड फॉर्म में डिग्री नहीं आई है, तो आप भर सकते हैं फॉर्म।
मतलब एक्चुअली देखो जो भी नोटिफिकेशन आती है उसमें रूल ये होता है कि जिस दिन नोटिफिकेशन आई है, जो क्वालिफिकेशन आपसे मांगी गई है उससे पहले तक आपकी वो कंप्लीट हो जानी चाहिए। ये अभी तक का रूल है। इस बार कोई नया रूल चेंज होता है कि भाई जो आपके फाइनल ईयर वाले हैं वो भी भर सकते हैं, तो देखते हैं क्या चेंज होता है। हालांकि ऐसा होगा नहीं। तो आपका किसने बच्चा, जे रॉबर्ट ओपनहाइमर ने, किसने बच्चा, ओटो होन और जे रॉबर्ट ओपनहाइमर ने बच्चा आपका क्या परमाणु बम का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, प्रक्षेपास्त्र का विकास किसने किया था? मिसाइल का आविष्कार किसने किया? मिसाइल का आविष्कार इनमें से किसने किया बताइए? मिसाइल का आविष्कार इनमें से किसने किया? तो मिसाइल का आविष्कार इनमें से किसने किया बच्चा? आपका ब्रोन ने। किसने किया था बच्चा? आपके ब्रोन ने मिसाइल का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया? What about SSC MTS science class? अरे बच्चा आप लोगों को परेशान नहीं होना है, मैंने कल एक शॉर्ट वीडियो बना के डाल भी दिया था। कल आपके अभिनंदन सर की पहली क्लास हुई थी, जिस वजह से बच्चा मेरी क्लास कल नहीं हुई थी। अदरवाइज मेरी क्लास डेली होगी, शाम को रात को नौ बजे डेली होगी बच्चा मेरी क्लास। एमटीएस की क्लासेस मैंने ऑफ नहीं की है। बच्चों को ये लगता है कि मैडम ने बीच में धोखा दे दिया हमें, है ना, हमारी हमारी जो है आपकी, है ना <laughs> कि भाई हमारी क्लासेस आपने ऑफ कर दिया। अरे ऑफ नहीं की है यार, डेली आपकी क्लास चलेंगी, डोंट वरी, टेंशन नहीं लेनी है आप लोगों को। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम इनमें से किसने विकसित किया था? तो हाइड्रोजन वर्ड जो आपका बम है वो एडवर्ड टेलर ने आपका विकसित किया था। और हाइड्रोजन बम के अंदर भी हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं बच्चा? आपका एज अ फ्यूल, ईंधन के रूप में यूरेनियम का ही इस्तेमाल करते हैं। लेजर का आविष्कार किसने किया था बताइए? लेजर का आविष्कार किसने किया था? चलिए बताइए, लेजर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? नहीं बेटा क्लास लाइव नहीं है, यहाँ मेरी आत्मा टहल रही है, वो आपको पढ़ा रहे हैं, है ना, लाइव नहीं है क्लास यार, है ना, भूत प्रेत की दुनिया से ये यहाँ पर आपको कुछ दिखाई दे रहा है। चलिए बताइए, लेजर का आविष्कार इनमें से किसने किया था बच्चा? टी एच मैमन ने। किसने किया था बच्चा? आपका टी एच मैमन ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा? इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए, बताइए जी। कृष्णा मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है? बताइए, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार इनमें से किसने किया था? नोल एंड रुस्का ने। आप एग्जाम पेपर एक बार उठा के देखना लास्ट ईयर के, यदि आपको एग्जाम पेपर नहीं मिल रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने ना ये कमेंट किया है कि मैम लास्ट ईयर के हमें एग्जाम पेपर एग्जैक्ट नहीं मिल रहे हैं, तो भैया टेस्ट सीरीज है वेबसाइट पर, एप्लीकेशन पर टेस्ट सीरीज है, आप एक बार वो लगा के देख लीजिए, है ना, आप एक बार वो लगा कर देख लीजिए तो आपको आइडिया हो जाएगा कि आपका पेपर ऐसा आने वाला है। चलिए, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की थी? नोल एंड रुस्का ने की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है बताइए। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? चलिए बताइए, इनमें से कौन सा आपका सही मैचिंग नहीं है? क्या जेम्स वॉट ने भाप के इंजन की खोज नहीं की थी? डेफिनेटली की थी। क्या जे बेल ने आपकी ग्राम बेल ने टेलीफोन की खोज की थी? बिल्कुल की थी, है ना। जे एल बेयर्ड ने क्या टेलीविजन की खोज की थी? बिल्कुल की थी। लेकिन लास्ट ऑप्शन है पेनिसिलिन। पेनिसिलिन की खोज आपकी पार्किंसन ने नहीं की थी, बल्कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। किसने की थी बच्चा आपके? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। ठीक है बेटा, यहाँ ठंड लगने का रीजन ये होता है because AC बहुत ज़्यादा होता है स्टूडियोज के अंदर और मुझे एसी सूट नहीं करता है, that's why कि भाई सिंपल सी बात है। तो वो वाली बात बोलते हैं ना कि यार हमें सबको थोड़ी ना बदलना है, पहले हम खुद को बदलते हैं। मुझे पता है मुझे प्रॉब्लम है तो मैं खुद की एक तरह से केयर करूंगी। ओके जी, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जेट इंजन का आविष्कार किसने किया? बताइए, जेट इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया? जेट इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया बताइए। जेट इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया? आपका फ्रैंक व्हीटले ने किया। किसने किया बच्चा? फ्रैंक व्हीटले ने किया। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या रहेगा। माइक्रोफोन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? माइक्रोफोन का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए जी। माइक्रोफोन का, माइक्रोफोन के आविष्कारक इनमें से कौन है? तो किसने बच्चा? डॉक्टर जॉयल ने। किसने किया था बच्चा ये आपका? डॉक्टर जॉयल ने आपके माइक्रोफोन का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या रहेगा। स्कूटर का आविष्कार किसने किया? स्कूटी नहीं पूछा है आपसे, ठीक है ना, स्कूटर पूछा गया है। आपको पता है पहले स्कूटर भी जो था ये आ, फीमेल के लिए बनाया गया था। किसी बच्चे को पता है? मैं आपसे बात कर रही हूँ जब लगभग लगभग 85 के आसपास की, ठीक है। तो तब जो हमारे पेरेंट्स हैं वो हमें बताते हैं कि लड़के बाइक चलाते थे और जो स्कूटर है वो लड़कियों के लिए ही बनाया गया था, है ना। फिर स्कूटर लड़कों ने शुरू कर दिया चलाना, फिर लड़कियों के लिए क्या बना दी गई? स्कूटी बना दी गई, है ना। और स्कूटी का आविष्कार होते के साथ ही फिर वो पापा की परी बन गई, जो इतनी सारी फिर आपकी वीडियोस वायरल होना शुरू हो गई, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा आपका क्या रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चा आपका? स्कूटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? डॉक्टर केविन ने। किसने किया था बच्चा आपका? डॉक्टर केविन ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नाभिकीय रिएक्टर की खोज किसने की? नाभिकीय रिएक्टर की खोज किसने की?
अरे नहीं नहीं बेटा, जैकेट देख रही है आप लोगों को नहीं भाई, ये मैं अधिकतर आपको गर्मी में भी ऐसे ही पहने हुए मिलूंगी, है ना। उसका रीज़न बच्चा यही है क्योंकि मुझे एसी सूट नहीं होता है। चलिए, नाभिकीय रिएक्टर की खोज इनमें से किसने की थी? तो नाभिकीय रिएक्टर की खोज किसने की थी? एनरिको फर्मी ने। किसने की थी बच्चा? एनरिको फर्मी ने की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। वायरलेस का आविष्कार किसने किया था? बताइए, वायरलेस का आविष्कार इनमें से किसने किया था? वायरलेस का मैम क्लास ट्वेल्थ से तैयारी कर रहे हैं, सही है। सुजीत सही नहीं बच्चा, बहुत सही है। मैं बता रही हूँ ना आप लोगों को जो दिखाई देता है ना यूपीएससी फर्स्ट टाइम में क्रैक किया, वो फर्स्ट टाइम में क्रैक नहीं होता, वो बच्चे नाइन्थ क्लास से तैयारी कर रहे होते हैं। उनको पता है हमें यूपीएससी में ही जाना है, तो वो नाइन्थ क्लास से ही अपनी पूरी स्ट्रेटेजी ऐसा बनाना शुरू कर देते हैं जिससे वो फर्स्ट टाइम में क्रैक करें, है ना। ऐसे चमत्कार नहीं होते हैं, मैं बोल रही हूँ ना, आम जिंदगी में चमत्कार नहीं होते हैं, वो सिर्फ मूवीज में ही होते हैं आपके। आम जिंदगी में आपकी सिर्फ सही स्ट्रेटजी, आपकी मेहनत, आपकी लगन, है ना, आपका स्मार्ट वर्क, यही आपको सक्सेसफुल बना सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, वायरलेस का आविष्कार इनमें से किसने किया था? वायरलेस का आविष्कार इनमें से किसने किया था? आपका मार्कोनी ने। किसने किया था? मार्कोनी ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा, फाउंटेन पेन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? फाउंटेन पेन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? चलिए जी, फाउंटेन पेन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? वाटरमैन। देखो भाई सिंपल सी बात है, सोशल मीडिया ना हम भी यूज करते हैं, है ना। आप लोग ये ना समझा करें कि भाई सोशल मीडिया हम नहीं चलाते हैं, हम भी सोशल मीडिया चलाते हैं भाई, लेकिन आप लोग क्या है कि भाई बार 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 ऐसे एक कमेंट को ना रिपीट किया करें, जो ट्रेंडिंग होती हैं चीज़ें वो हमें भी पता होती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, निम्न में से अलेक्जेंडर ग्राहम बेल द्वारा किसका आविष्कार किया गया था? निम्न में से अलेक्जेंडर ग्राहम बेल द्वारा किसका आविष्कार किया गया था? किसका आविष्कार किया गया था? टेलीफोन का। किसका आविष्कार किया गया था? टेलीफोन का आविष्कार किया गया था। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेफ सेफ्टी लैंप का आविष्कार इनमें से किसने किया था? बताइए, सेफ्टी लैंप का आविष्कार इनमें से किसने किया था? बताइए। तो सेफ्टी लैंप का आविष्कार इनमें से किसने किया था बच्चा? डेवी ने किया था। ठीक है, किसने किया था आपका? डेवी ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा, बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया था? बताइए, बिजली के बल्ब का आविष्कार इनमें से किसने किया था?
जल्दी जल्दी आंसर करेंगे और याद रखना बेटा क्लास को पूरा अटेंड करना है, है ना। यदि आप लोग ये सोचो कि भाई आधा घंटे की क्लास कर ली है, एक घंटे की क्लास कर ली है, या फिर मतलब मैम ने चार घंटे पढ़ाया हमने आधा घंटा पढ़ लिया तो बहुत है, तो बहुत नहीं है। फिर आप लोग बाद में टीचर को ब्लेम करते हैं कि मैम आपकी क्लास से कुछ नहीं आया, क्वेश्चन नहीं आया, या ये नहीं हुआ। तो उन बच्चों से पूछो जो पिछले एक साल से पूरी पूरी क्लासेज अटेंड कर रहे हैं, वो एक not a single one question जो आपको क्लास से बाहर मिलेगा, एक भी क्वेश्चन नहीं रहेगा बच्चा जो आपकी क्लास से बाहर जा सकता है। बताइए जी, तो सेफ्टी लैंप के बेसिकली आपका क्या, सॉरी बिजली बिजली के बल्ब के आविष्कारक इनमें से कौन से हैं आपके? थॉमस थॉमस एल्वा एडिसन आपके क्या है बच्चा, आविष्कारक है। देखो माना जाता है कि इन्होंने आपका नौ सौ निन्यानवे बार बल्ब बनाने में एडिशन, इतने बड़े साइंटिस्ट जिन्होंने रात में भी दिन जैसा माहौल बना दिया, जिसने जिनकी वजह से आज हमारी रातें जगमगाती हैं, नौ सौ निन्यानवे बार वो अपने एक्सपेरिमेंट में फेल हुए थे। और आप लोग एक बार फेल हो जाओ, वैकेंसी डिले हो जाए, कुछ भी हो जाए तो फ्रस्ट्रेट हो गए, इरिटेट हो गए। सोच सकते हो कितना पेशेंस लेवल होगा। एक हजारवा एक्सपेरिमेंट था जब इनका ये बल्ब बनकर तैयार हुआ था, ठीक है। तो पेशेंस जो है ना वो लाइफ में सक्सेस तक पहुंचाने के लिए एक बहुत बड़ी सीढ़ी होता है। बैरोमीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए? बैरोमीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए जी? बैरोमीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? तो बैरोमीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? टॉरेसिस ने किया था। किसने किया था बच्चा? टॉरेसिस ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए? डीजल मैकेनिक ट्रेड आपका, मैंने तो कहीं बेटा नो तो देखा नहीं है, बाकी मैं आपको क्रॉस चेक करके ही बताऊंगी, है ना, मैं आपको खुद भी क्रॉस चेक करके ही बताऊंगी। बताइए इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? एकर्ड और मोजली ने किया था, ठीक है, एकर्ड और मोजली ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एलईडी का आविष्कार किसने किया था? एलईडी का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए जी? एलईडी का आविष्कार इनमें से किसने किया था? निक होलोनियोक ने। किसने बच्चा? निक होलोनियोक ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा। मशीन गन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? मशीन गन का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए? मशीन गन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? तो बच्चा मशीन गन का आविष्कार किया था आपका जॉर्डन गैटलिंग ने। किसने किया था आपका? जॉर्डन गैटलिंग ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या रहेगा। सेफ्टी रेजर का आविष्कार किसने किया था बताइए? सेफ्टी रेजर का आविष्कार इनमें से किसने किया था?
बताइए जी, सेफ्टी रेजर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? तो सेफ्टी रेजर का आविष्कार इनमें से किसने किया था बच्चा? आपका जिलेट ने। किसने किया था? आपका जिलेट ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा। पारद थर्मामीटर का आविष्कार इनमें से कि-, किसने किया था? पारद थर्मामीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? बताइए। पारद थर्मामीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? तो बच्चा पारद थर्मामीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? आपका फ़ारेनहाइट ने किया था। किसने बच्चा? जो डिग्री होती है आपकी टेम्परेचर को मेजर करने की, फ़ारेनहाइट के नाम पर ही डिग्री बनी और खोज भी इन्होंने ही की थी। अगला क्वेश्चन है आपका क्या, निम्न में से गलत को बेसिकली आपको बताना है कि इनमें से कौन सा आपका रॉन्ग मैच है। क्या मैडम क्यूरी ने डायनामाइट की खोज की थी? ग्राम बेल ने क्या आपकी टेलीफोन की खोज की थी? जे एल बेयर्ड ने टेलीविजन की और जेम्स वॉट ने क्या आपकी स्टीम इंजन की खोज की थी? रॉन्ग मैच बताइए। हाँ बच्चा, मेरी क्लास डेली इसी समय पर होती है, आपकी साढ़े दस बजे ही क्लास होती है, साढ़े दस बजे ही बच्चा मेरी क्लास होती है। तो सिंपल सी बात है, ग्राम बेल ने टेलीफोन की ही खोज की थी, जे एल बेयर्ड ने। ये फायदा होता है पूरी क्लास अटेंड करने का। अब जो बच्चे क्लास में आपके स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक है तो ये क्वेश्चन आपका दो से तीन बार रिपीट हो गया है, तो आपको याद हो गया क्लास में ही, है ना। जेम्स वॉट ने आपकी स्टीम इंजन की ही खोज की थी, लेकिन मैडम क्यूरी ने थोड़ी ना डायनामाइट की खोज की थी, ये तो आपके अल्फ्रेड नोबेल ने की थी, ये तो आपके अल्फ्रेड नोबेल ने की थी। तो देखो बच्चा, पिछले छह महीने से साठ से सत्तर हजार बच्चे हैं जो बच्चा मुझसे आपके पढ़ रहे हैं, लगातार तैयारी कर रहे हैं। तो वैकेंसी तो सबके लिए डिले है ना, वो भी तो ये सोच सकते हैं ना कि भाई वैकेंसी अभी नहीं आ रही है तो सबके लिए ही है। जो डिले है सबके लिए डिले है, पेपर टफ आया सबके लिए टफ आया, है ना, कट ऑफ हाई गई सबके लिए हाई गई। तो ये ना फालतू के एक्सक्यूज होते हैं जो आप लोग बनाते हो कि भाई देखो वैकेंसी नहीं आ रही है, ये नहीं हो रहा है। भाई जो बच्चा तैयारी कर रहा है उसको भी पता है ना वो क्यों तैयारी कर रहा है, जिससे कि ताकि जैसे ही उसको मौका मिले वो क्रैक कर जाए। अड्डा 247 की बच्चा आप लोग वेबसाइट विजिट करेंगे, ऑल कोर्स या थ्री डॉट आपको दिखाई देंगे, यहाँ पर जाकर आप लोग रेलवे सेलेक्ट करेंगे और RRB ALP बच्चा ये रहा, ये हमारा लेटेस्ट आपका बैच है जो चौदह मार्च से आपका शुरू हुआ है। वाई चार सौ छियालीस कोड लगाओगे चार सौ अट्ठानवे में पड़ेगा। बट एक चीज क्लियर कर देती हूँ, बिजी होने के कारण हो सकता है किसी सेपरेट बैच में मेरी, मेरी क्लासेस आप, आपको मेरी क्लासेस ना मिले, किसी दूसरे टीचर की क्लासेस मिल सकती हैं। लेकिन यदि आप ये रेलवे का महापैक लेंगे जिस पर आपकी डबल वैलिडिटी भी मुझे यहाँ पर दिख रही है, तो आप लोग बच्चा यदि यहाँ पर कूपन कोड लगाओगे वाई चार सौ छियालीस तो मेरी सारी क्लासेस बच्चा इसमें आपको मिलेंगी। वाई चार सौ छियालीस आप जैसे ही अप्लाई करोगे तो मात्र एक हजार रुपये में एक साल के लिए, चाहे तुम्हारा टीटीई हो, एएलपी हो, टेक्नीशियन हो, आरपीएफ की पोस्ट हो, रेलवे में जितनी वैकेंसी आपकी आने वाली है उन सब की तैयारी बच्चा आपको ये इकलौता रेलवे का महापैक कराता है। टेस्ट सीरीज फ्री मिलती हैं आपको, वीडियो कोर्स इसमें फ्री मिलते हैं। सो बेस्ट आपके लिए क्या है, यदि आपको मुझसे तैयारी करनी है तो आप लोग बच्चा इस रेलवे के महापैक में ही खुद को एनरोल कराएंगे और आज ही एनरोलमेंट कराएंगे क्योंकि वैकेंसी बहुत ही जल्द आपकी आने वाली है।
ओके, चलिए बच्चा, अब आपसे कल मुलाकात होगी इसी समय। क्लास को लाइक एंड शेयर आप लोग जरूर करेंगे। ओके जी, चलिए जी, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।